प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात के गांधीनगर में महात्मा मंदिर में वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार शिखर सम्मेलन को संबोधित किया। इस अवसर पर मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ, विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस गेब्रियस भी उपस्थित रहे। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया, सर्बानंद सोनोवाल, मुंजापारा महेंद्र भाई और गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल भी इस अवसर पर उपस्थित रहे। तीन दिवसीय शिखर सम्मेलन में लगभग 90 प्रख्यात वक्ताओं और 100 प्रदर्शकों की उपस्थिति के साथ पाँच पूर्ण सत्र, आठ गोलमेज सम्मेलन, छह कार्यशालाएँ और दो संगोष्ठियाँ होंगी। शिखर सम्मेलन निवेश क्षमता को उजागर करने में मदद करेगा और नवाचार, अनुसंधान और विकास स्टार्टअप परिस्थितिकी तंत्र को कल्याण उद्योग को बढ़ावा देगा। यह उद्योग जगत के नेताओं, शिक्षाविदों और विद्वानों को एक साथ लाने में मदद करेगा और भविष्य के सहयोग के लिए एक मंच के रूप में भी कार्य करेगा। डॉक्टर टेड्रोस गेब्रियस ने महात्मा गांधी के राज्य में और देश में उपस्थित होने पर प्रसन्नता व्यक्त की और इसे उन्होंने विश्व का गौरव बताया। उन्होंने कहा कि जामनगर में कल WHO Global Centre for Traditional Medicine के शुभारंभ के पीछे वसुधैव कुटुंबकम का जो भारत का दर्शन है, यह एक प्रेरक शक्ति है। उन्होंने कहा कि केंद्र की स्थापना ऐतिहासिक है और यह गेम चेंजर साबित होगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर गेब्रियस को एक गुजराती नाम तुलसी भाई दिया। उन्होंने कहा कि आयुष के क्षेत्र में निवेश और नवाचार की संभावनाएँ असीमित है और सरकार के प्रयासों से आयुष क्षेत्र 2014 में जो तीन बिलियन डॉलर का था, वो अब 18 बिलियन डॉलर से अधिक हो गया है। क्योंकि भारत हर्बल पौधों का खजाना है, एक तरीके से यह भारत के लिए एक हरा सोना है।
Global AYUSH investment innovation summit में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हमने अक्सर देखा है कि अलग-अलग सेक्टर्स में निवेश के लिए इन्वेस्टमेंट समिट होती रही है और गुजरात ने तो विशेष रूप से एक बहुत ही व्यापक रूप में इस परंपरा को आगे बढ़ाया है। लेकिन ये पहली बार हो रहा है जब आयुष सेक्टर के लिए इस तरह की इन्वेस्टमेंट समिट हो रही है। साथियों, ऐसी इन्वेस्टमेंट समिट का विचार मुझे उस समय आया था जब कोरोना की वजह से पूरी दुनिया में हड़कंप मचा हुआ था। हम सभी देख रहे थे कि उस दौरान किस तरह आयुर्वेदिक दवाइयां, आयुष काढ़ा और ऐसी अनेक प्रोडक्ट्स इम्यूनिटी बढ़ाने में लोगों की मदद कर रहे थे।
और उसका परिणाम, जब ये कोरोना कालखंड था तब भारत में से हल्दी का एक्सपोर्ट अनेक गुना बढ़ गया था। यानी ये इसका सबूत है। इसी दौर में हमने देखा कि जो मॉडर्न फार्मा कंपनियां हैं, वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स हैं, उन्हें उचित समय पर निवेश मिलने पर उन्होंने कितना बड़ा कमाल करके दिखाया। कौन कल्पना कर सकता था कि इतनी जल्दी हम कोरोना की वैक्सीन विकसित कर पाएंगे। मेड इन इंडिया, इनोवेशन और इन्वेस्टमेंट किसी भी क्षेत्र का सामर्थ्य कई गुना बढ़ा देता है। अब समय आ गया है कि आयुष क्षेत्र में भी इन्वेस्टमेंट को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जाए। आज का ये अवसर, ये समिट इसकी एक शानदार शुरुआत है। आयुष के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन की संभावनाएं असीमित है। आयुष दवाओं, सप्लीमेंट्स और कॉस्मेटिक्स के उत्पादन में हम पहले ही अभूतपूर्व तेजी देख रहे हैं। आपको जानकर के आनंद होगा, 2014 से पहले जहां आयुष सेक्टर में तीन बिलियन डॉलर से भी कम का काम था, 14 से पहले तीन बिलियन डॉलर से भी कम, आज ये बढ़कर 18 बिलियन डॉलर को भी पार कर गया है। जिस प्रकार पूरी दुनिया में आयुष प्रोडक्ट्स की मांग बढ़ रही है, उससे ये ग्रोथ आने वाले वर्षों में और ज्यादा बढ़ेगी। नेशनल सप्लीमेंट्स हो, मेडिसिन्स का सप्लाई चेन मैनेजमेंट हो, आयुष आधारित डायग्नोस्टिक टूल्स हो या फिर टेलीमेडिसिन, हर तरफ इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन की नई संभावनाएं हैं। आज एक तरह से विश्व भर में ट्रेडिशनल मेडिसिन के नए युग का आरंभ हुआ है और इसलिए आपका जो गुजरात के प्रति लगाव बना है, हर बार कुछ न कुछ गुजराती बोलने का आपका प्रयास रहा है। आपको जिन गुरुजनों ने शिक्षा दी है उनके प्रति आप लगातार श्रद्धा भाव व्यक्त करते रहे हैं। इस महात्मा मंदिर की पवित्र धरती से मुझे आपको तुलसी भाई कह करके पुकारने में विशेष आनंद हो रहा है। मैं फिर एक बार आप दोनों महानुभाव इस महत्वपूर्ण समारोह में हमारे बीच आए, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।